लिबनान में हिजबुला चीफ हसन नसरला के खात्मी के बाद उनके भाई हाशिम सिद्धिकी को गर्दी मिलने वाली थी लेकिन इसराइल ने कुछी दिनों में सिद्धिकी का भी खेल खतम कर दिया मंगलवार को हिजबुला ने अपने डिप्टी नाइम कासिम को सर्वे सर्वा खुशित कर दिया है कासिम की ताजबोशी के तुरंद बाद हिजबुला ने इसराइल पर धावा बोला है हिजबुला ने अकेले नहीं यमन के हूती विद्रोईयों के साथ मिलकर इसराइल को देलाया उत्तर में हिजबुला तो दक्षण में हूतीयों ने इसराइली शहरों पर बंबारी की हिजबुला हमास और हूती सभी को इरान का समर्थन प्राप्त है हिजबुला ने इस्राइली शहरों पर कम से कम 50 रोकेट छोड़े हूतियों ने यवन से इतने ही मिसाइले छोड़ी इस्राइल की आपातकालीन सेवा मेगन डेविड एडूम यानि की MDA मंगलवार को बताया कि लेबनान से हिजबुला द्वारा दागे गए रोकेटों की बोचार नहरिया शहर में गिरी इस हमले में कम से कम एक की मौत हो गई है इस्राइल रक्षा बलो ने कहा कि बंबारी में लगभग 50 रोकेट दागे गए जिन मेंसे कुछ को रोग दिया गया है इस्राइली सेना ने हमले के बाद बयान में कहा कि हमलों के बाद शहर की कई अमारतों और इलाकों को नुकसान हुआ इस्राइली सेना अभी भी हमले के बाद नुकसान का आंकलन कर रही है MDA ने कहा कि घटना स्तल पर कई अन्य लोग पुरी तरह घायल है जिनने उप्चार के लिए स्पताल भड़ती कराया गया है सोशल मेरिया पर हवाई हमलों के कई वीडियो सामने आये हैं फुटेज में हमले का जवाब देने के लिए कई आरेंड डॉम इंटरसेप्टर मिस्तायलों को दागा गया यह घातक हमला मंगलबार की सुभा लेबनान और यमन दोनों से इसराइली शहर उपर किया गया हमलों का निशाना उत्री और दक्षणी इसराइल के नहरिया और अशकलोन शहर में हुआ सुबह करीब साथ बजे दक्षणी तट्ये शहर अश्कलोन में यमन से ड्रोन हमले हुए हमलों के साथ ही शहर में साइरन बचने लगी सोशल मीडिया पर वाइरल वीडियो में ड्रोन को शहर के एक रिहाईशी इलाके से सटे खुले इलाके में गिरते हुए देखा गया IDF ने अनुमान लगाया कि विस्फोटक ड्रोन यमन से लॉंच किया गया था हलाकि हूतियों ने हमले की तुरन जिम्मेदारी नहीं ली है इस हमले से कोई हताहत नहीं हुआ लेकिन आग जनी और इमारतों को काफे नुकसान हुआ है IDF इस बात की चांच कर रहा है कि वे ड्रोन को मार गिराने में क्यों विफल रहा हूतियों ने पिछले वर्ष से इसराइल पर 220 से अधिक बैलिस्टिक मिसाइले, क्रोज मिसाइले और ड्रोन दागे हैं जिन में से अधिक तर इसराइल के दक्षनी शहर इलाद की और दागे गई हैं हूति विद्रोयों का कहना है कि वे ये हमले गाजा में फलिस्तीनियों पर इसराइल सेना द्वारा किये जा रहे जुर्म के प्रतिशोद में किये गई हूति हमास का समर्थन करता है हिजबुला ने बयान जारी करते हुए बताया कि शूरा कांसल ने सहमती से कासिम का चुनाव है नाइम को 1991 में संगटन का डिप्टी चीफ नियुक्थ लिया गया था हिजबुला ने बताया कि संगटन के प्रती कासिम का समरपन और ललक देखकर उन्हें चीफ नियुक्त किया गया है हमास नस्रल्ला की मौत के बाद कासिम को हिजबुला का नंबर टू नेता बताया जाता है कासिम लंबे समय से नस्रल्ला का सहायक था उसकी मौत के बाद सेवे संगटन के कारवाहक नेता के रूप में काम कर रहा था भले ही नाइम कासिम को हिजबुला का नया चीफ नियुक्त किया गया लेकिन संगटन ने संकल्प लिया है कि जब तक इस्राइल के खिलाव जीत हासल नहीं हो जाती है तब तक हिजबुला नस्रल्ला की नीतियों पर चलता रहेगा तेही सितंबर को इस्राइल सीना लिबनान पर ये इस्राइ कर रही है दक्षणी लिबनान की सीमा में दाकिल होकर इस्राइली सीना हिजबुला के खिलाव सेने कारवाई भी कर रही है हिजबुला के ठिकानों पर इस्राइली सीना लगातार बंबारी कर रही है बता दीं कि तेही सितंबर को इस्राइली सीना ने दक्षुनी लिबनान में हसन नस्रला को मार गिराया था, जब हसन नस्रला हिजबुला की कमान सम्हाल रहे थे तो कासिम संगचन के मुख्य प्रवक्ताओं में से एक थे वीडियोडेस्कमरुचाला.com आपके इस भरुसे के लिए बहुत धनिवाद.